अस्सलाम वालेकुम Grade 6, my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, आज हम शुरू करने जा रहे हैं यूनिट नंबर 2 जिसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक मेल। तो चलिए देखते हैं कि ईमेल क्या होती है और किस तरह से वर्क करती है। चलिए देखिए मेरे साथ। स्टूडेंट्स, आप लोगों को याद होगा लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था इंटरनेट। इंटरनेट के बारे में स्टूडेंट्स हम लोगों ने काफ़ी चीज़ें पढ़ी थी और वहीं हम लोगों ने देखा था कि इंटरनेट की सर्विसेज क्या होती हैं। इंटरनेट की सर्विसेज में एक सर्विस हम लोगों ने पढ़ी थी ईमेल, याद है ना आपको? तो स्टूडेंट्स वहाँ हम लोगों ने ईमेल की एक ब्रीफ डेफिनेशन पढ़ी थी। आज हम लोग ईमेल को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले मुझे बताइए कि ईमेल क्या थी। जी हम लोग पढ़ के आए हैं, आप लोगों को कुछ ना कुछ तो याद होगा ना। स्टूडेंट्स हम लोगों ने पढ़ा था ईमेल एक ऐसा मेथड है जिसमें आप लोग एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में मैसेजेस सेंड कर सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं, और इसके साथ साथ आप लोग अटैचमेंट्स भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि कोई पिक्चर ऐड कर सकते हैं, कोई ऑडियो, वीडियो या कोई डॉक्यूमेंट भी अटैच कर सकते हैं उसके साथ। अब हम देखेंगे ईमेल की डेफिनेशन। चलिए मेरे साथ देखिए। A method of sending and receiving messages from one computer to another, यानी कि स्टूडेंट्स ये एक ऐसा मेथड है जिसके ज़रिए हम लोग एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में मैसेजेस भेज भी सकते हैं और रिसीव भी कर सकते हैं। आगे देखिए, ईमेल्स में ऑल्सो इंक्लूड इमेजेस, ऑडियो और वीडियो क्लिप्स। इमेजेस भी हो सकते हैं हमारे ईमेल में और ऑडियो और वीडियो क्लिप्स भी हो सकते हैं, और इसके अलावा स्टूडेंट्स कोई टेक्स्ट फाइल्स हो सकती हैं, इसके अलावा पीडीएफ फाइल्स भी हो सकती हैं, इसके अलावा स्टूडेंट्स एमएस ऑफिस की कुछ फाइल्स भी अटैच हम लोग इसके साथ कर सकते हैं अटैचमेंट के तौर पे। नेक्स्ट देखिए, it is based on store and forward model, यानी कि स्टूडेंट्स ये कौन से मॉडल पे बेस करती है, स्टोर एंड फॉरवर्ड पे। यानी कि स्टूडेंट्स हम लोग इसके थ्रू ईमेल्स को सेंड भी कर सकते हैं, सेव भी कर सकते हैं। हम लोग ईमेल लिख कर उसका ड्राफ्ट सेव कर सकते हैं, ठीक है, और जब वो ड्राफ्ट सेव होता है तो आप लोग उसके बाद उसे कभी भी सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो ईमेल्स आप लोगों को आती हैं वो आप लोग आगे किसी और रेसिपेंट को फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स ये सारा मेथड जो कि मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन किया है ये बेसिकली क्या है, ये है store and forward model. Next हम लोग देखने वाले हैं ईमेल की हिस्ट्री। तो चलिए मेरे साथ देखिए स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री ऑफ ईमेल। तो चलिए मेरे साथ देखिए, ईमेल स्टार्टेड इन 1965। 1965 में ईमेल को यूज़ करना शुरू किया गया था। किस तरह से? As a way of users of mainframe computers. Students हम लोगों ने मेन फ्रेम कंप्यूटर्स पढ़े थे, ऐसे कंप्यूटर्स जहां पर बहुत सारे लोग एक ही कंप्यूटर पर काम कर रहे होते हैं।
याद है ना आपको? तो स्टूडेंट्स, वो बहुत सारे लोग जो एक ही कंप्यूटर पर काम कर रहे होते हैं, उन्होंने भी तो आपस में कम्युनिकेशन करनी होती है। तो स्टूडेंट्स 1965 में क्या किया गया था? As a way of users of mainframe computers to communicate, यानी कि वो यूजर्स जो कि मेन फ्रेम कंप्यूटर को यूज करते थे उनके लिए स्टूडेंट्स एक कम्युनिकेशन का जरिया क्रिएट किया गया था 1965 में, जिसे हम लोगों ने कहा था ईमेल। ठीक है, वो ईमेल स्टूडेंट सिर्फ उन्हीं लोगों के दरमियान में कम्युनिकेशन का एक मेथड था जो कि सिर्फ उसी मेन फ्रेम कंप्यूटर को यूज करते थे। नेक्स्ट देखिए, बाय 1966, अब देखेंगे हम कि 1966 में क्या हुआ था। It extended to become network email. उसके बाद स्टूडेंट्स उसे एक कंप्यूटर से निकाल कर एक नेटवर्क ईमेल बना दिया गया था। आगे देखिए, allowing users to send messages from one computer to another, यानी कि स्टूडेंट्स उसके बाद हम लोग एक नेटवर्क पर मौजूद एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में मैसेजेस भेज सकते थे। ठीक है, नेटवर्क ईमेल का यही मतलब है ना कि एक नेटवर्क पर जो दो कंप्यूटर्स मौजूद हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं थ्रू ईमेल्स। आगे देखिए, Ray Tomlinson was the first person to send email across ARPANET. आप लोगों को याद है ना आर्पानेट क्या था? स्टूडेंट्स, हम लोगों ने लास्ट चैप्टर में पढ़ी थी इंटरनेट की हिस्ट्री और हम लोगों ने कहा था कि आर्पानेट क्या था। आर्पानेट था दुनिया का सबसे पहला डेवलप होने वाला कंप्यूटर नेटवर्क, जो कि किसने डेवलप किया था? यूएसए की आर्मी ने डेवलप किया था। और स्टूडेंट्स, हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि ये नेटवर्क किस तरह से बना था। एक कंप्यूटर था कैलिफोर्निया स्टेट में और तीन कंप्यूटर्स थे यूटा स्टेट में, और उनको आपस में कम्युनिकेट करवाने के लिए ये एक नेटवर्क बनाया गया था जो कि था दुनिया का सबसे पहला नेटवर्क। तो स्टूडेंट्स, उसी नेटवर्क के अक्रॉस सबसे पहला ईमेल भी जनरेट किया था, और वो किसने किया था? वो किया था रे टॉमलिंसन ने किया था। ठीक है, और उसी ने स्टूडेंट सबसे पहले एट का साइन यूज किया था। एट का साइन यूज करते हैं ना हम लोग, कब करते हैं स्टूडेंट्स? एक एग्जांपल लेते हैं। अगर मेरा ईमेल है ए बी सी और जिस एप्लीकेशन पे मेरा ईमेल बना हुआ है उसका नाम है जी मेल डॉट कॉम। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इन दोनों पार्ट्स को अलग करने के लिए हम लोग यूज करते हैं एट का साइन। ठीक है, और वो सबसे पहले किसने किया था? वो रे टॉमलिंसन ने किया था आर्पानेट को यूज करते हुए। ठीक है, आर्पानेट को यूज करते हुए सबसे पहला ईमेल जनरेट किया गया था जिसमें एट का साइन यूज हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, स्टूडेंट्स, हम लोगों ने पढ़ी हिस्ट्री ऑफ ईमेल। हम लोगों ने देखा कि किस तरह से 1965 में सबसे पहला ईमेल यूज़ हुआ था मेन फ्रेम कंप्यूटर के यूज़र्स को आपस में कम्युनिकेट करने के लिए यूज़ किया गया था। स्टूडेंट्स, इसके अलावा हम लोगों ने देखा 1966 में सबसे पहला नेटवर्क ईमेल बनाया गया था और रे टॉमलिंसन ने सबसे पहला ईमेल जनरेट किया था आरपानेट के अक्रॉस। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को हिस्ट्री अच्छे से समझ आ गई होगी। स्टूडेंट्स, अब हम देखने वाले हैं कि ईमेल के फीचर्स क्या होते हैं, तो चलिए मेरे साथ देखिए। सबसे पहला फीचर है email address is unique. Students, her email address जो है वो यूनिक होता है, दो लोगों का सेम ईमेल एड्रेस नहीं हो सकता। जिस तरह से हमारे फ़ोन नंबर्स यूनिक होते हैं, जिस तरह से हमारे घरों के नंबर्स यूनिक होते हैं, ठीक है, उसी तरह से ईमेल एड्रेसेस भी यूनिक होते हैं। लास्ट चैप्टर में स्टूडेंट्स हम लोगों ने पढ़ा था कि वेबसाइट के एड्रेसेस भी यूनिक होते हैं, है ना, याद है आपको? तो स्टूडेंट्स उसी तरह से ईमेल एड्रेसेस भी यूनिक होते हैं। अगर ईमेल एड्रेसेस यूनिक ना होते तो स्टूडेंट्स क्या होता? हो सकता था कि मेरा और आपका ईमेल एड्रेस सेम होता और जो ईमेल्स मुझे आनी थी वो मुझे भी आ रही हैं और आपको भी आ रही हैं। तो स्टूडेंट्स इस तरह से मेरी प्राइवेसी भी तो डिस्टर्ब हो रही है ना, कि मेरे ईमेल्स किसी और को भी जा रहे हैं क्योंकि हमारा एड्रेस सेम है। तो स्टूडेंट्स इसीलिए ईमेल एड्रेस हमेशा यूनिक होता है और आपके ईमेल सिर्फ आप ही को मिलते हैं। नेक्स्ट देखिए, सेंड्स एंड रिसीव्स मैसेजेस। तो स्टूडेंट्स और ईमेल क्या करती है? Email sends and receives messages. आप लोग अपने कंप्यूटर पर बैठकर ईमेल्स को सेंड कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, send same message to multiple recipients, यानी कि स्टूडेंट्स हम लोग एक ही मैसेज एक ही टाइम पे एक से ज्यादा रेसिपेंट्स को भेज सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, it composes and reads messages offline. तो स्टूडेंट्स अगर आप लोगों के पास इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग अपने मैसेजेस कंपोज कर सकते हैं और उनको सेव कर सकते हैं एज ड्राफ्ट। और जब आप लोगों के पास इंटरनेट कनेक्ट हो तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग उन मैसेजेस को सेंड कर सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो मैसेजेस आप लोग रिसीव कर चुके हैं वो आप लोग रीड भी कर सकते हैं ऑफलाइन। ठीक है, ऑफलाइन का क्या मतलब होता है? ऑफलाइन का मतलब होता है वो कंडीशन कि जब आपके कंप्यूटर या आपके मोबाइल के पास इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होती। नेक्स्ट देखिए, it has an address book to save and retrieve email addresses.
तो स्टूडेंट्स हमारे पास ईमेल्स में एड्रेस बुक्स भी होती हैं, ठीक है, जहाँ पर हम लोग डिफरेंट लोगों के ईमेल्स को सेव कर सकते हैं। जैसे आप लोगों ने अपने फ्रेंड्स के ईमेल सेव करने होते हैं तो स्टूडेंट्स आप लोग उस एड्रेस बुक में उनके ईमेल्स को सेव कर सकते हैं। इससे क्या होता है, आप लोगों को ईमेल रिट्रीव करने में आसानी होती है जब आप लोगों ने किसी को ईमेल भेजना होता है, ठीक है। हम लोग अपने फ़ोन में भी तो इसी तरह करते हैं ना, फ़ोन नंबर सेव कर लेते हैं ताकि हमें वो नंबर्स याद ना करने पड़े, जानते हैं ना आप लोग। तो स्टूडेंट्स उसी तरह से हम लोग ईमेल्स को भी सेव कर सकते हैं ताकि हमें वो ईमेल्स हमेशा याद ना रखने पड़े। नेक्स्ट देखिए, creates multiple folders to organize emails. तो स्टूडेंट्स इसके अलावा ईमेल क्या करता है, ईमेल अपने अंदर मल्टीपल फोल्डर्स को भी जनरेट कर सकता है ताकि स्टूडेंट्स हमारे इनबॉक्स में मौजूद मैसेजेस को ऑर्गेनाइज किया जा सके। तो ये थे कुछ फीचर्स। हम लोगों ने पढ़ा कि ईमेल के ज़रिए हम लोग मैसेजेस सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने देखा हम एक ही टाइम पर डिफरेंट लोगों को एक मैसेज भेज सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम लोगों ने पढ़ा कि ईमेल एड्रेस हमेशा यूनिक होता है। इसके अलावा हम लोगों ने देखा कि आप लोग ऑफलाइन भी मैसेजेस को कंपोज कर सकते हैं और रीड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम देखने वाले हैं कि एक ईमेल के क्या कंपोनेंट्स होते हैं। तो चलिए मेरे साथ देखिए। जी स्टूडेंट्स अब हम देखने वाले हैं कि ईमेल के कंपोनेंट्स क्या होते हैं। तो देखिए ईमेल के दो मेजर कंपोनेंट्स हैं, हेडर एंड बॉडी, ठीक है। और फिर स्टूडेंट्स हम लोगों ने कहा header is divided into different fields. अब हेडर के भी कुछ फील्ड्स होते हैं, वो देखिए वो क्या होते हैं। फ्रॉम, फ्रॉम का क्या मतलब है आप लोगों को पता है ना, फ्रॉम यानी कि किसी की तरफ से। तो स्टूडेंट्स जिसकी तरफ से ईमेल जा रही है फ्रॉम में उसका ईमेल एड्रेस होता है। यानी कि देखिए email address of the sender, यानी कि अगर मैं एक ईमेल सेंड करना चाह रही हूँ तो फ्रॉम में मेरा ईमेल एड्रेस होगा। नेक्स्ट देखिए टू, तो स्टूडेंट्स टू में हम वो ईमेल एड्रेस या वो ईमेल एड्रेसेस लिखते हैं जिनको हम लोग ईमेल सेंड करना चाह रहे हैं, यानी कि स्टूडेंट्स ईमेल एड्रेस और एड्रेसेस ऑफ रेसिपेंट्स, ठीक है, यानी कि वो लोग जो कि इस मैसेज को रिसीव करने वाले हैं उनके ईमेल एड्रेसेस यहाँ होंगे। नेक्स्ट देखिए सब्जेक्ट, तो स्टूडेंट्स सब्जेक्ट क्या होता है, देखिए अ ब्रीफ हेडलाइन, यानी कि स्टूडेंट्स आप लोगों ने अगर एक बहुत ही लंबा मैसेज लिखा है तो सब्जेक्ट में हम लोग क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट में हम लोग उसकी एक हेडलाइन लिख देते हैं कि ये मैसेज किस बारे में है, ताकि देखने वाले को सब्जेक्ट देखकर ही अंदाजा हो जाए कि ये ईमेल किस चीज के बारे में लिखी गई है। नेक्स्ट देखिए सीसी, स्टूडेंट्स सीसी होता है कार्बन कॉपी, ठीक है। कार्बन कॉपी में आप लोग वो वाले ईमेल एड्रेसेस लिखते हैं जिनको आप लोग इस मैसेज की कॉपी भेजना चाहते हैं, ठीक है। अब स्टूडेंट्स यहाँ देखिएगा टू में भी हम लोग एक से ज्यादा लोगों को ईमेल भेज सकते हैं, यानी कि टू में भी आप लोग एक से ज्यादा लोगों के ईमेल एड्रेसेस लिख सकते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स सीसी और टू में क्या फर्क होता है?
अगर आप लोग किसी इंसान को ईमेल भेजना नहीं चाहते, यानी कि आप लोग उसे स्पेसिफिकली एड्रेस नहीं करना चाहते, बल्कि किसी और को ईमेल भेजकर उसे कॉपी भेजना चाहते हैं, तो स्टूडेंट्स उसका ईमेल एड्रेस फिर हम लोग लिखते हैं सीसी में, यानी कि कार्बन कॉपी में। स्टूडेंट्स बीसीसी क्या होता है? बीसीसी होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ये भी कार्बन कॉपी की टाइप है और उसी तरह से यूज होती है, लेकिन स्टूडेंट्स जो ईमेल एड्रेस हम लोग सीसी में लिखते हैं वो हमारे सारे रेसिपेंट्स को नजर आ रहा होता है, लेकिन जो ईमेल एड्रेस आप लोग बीसीसी में लिखते हैं वो हमारे रेसिपेंट्स को नजर नहीं आ रहा होता। ठीक है, क्लियर हुआ? स्टूडेंट्स सीसी में जो ईमेल लिखा गया है, यानी कि कार्बन कॉपी में जो ईमेल लिखा गया है वो हमारे रेसिपेंट्स को भी नजर आएगा, हमें भी नजर आएगा। ठीक है, लेकिन बीसीसी में जो ईमेल लिखा गया है वो हमारे बाकी रेसिपेंट्स को नजर नहीं आएगा, सिर्फ हमें नजर आएगा और जो बीसीसी में जिसका ईमेल है उसे नजर आएगा। नेक्स्ट देखिए डेट। तो स्टूडेंट्स डेट क्या होती है? Local date and time when email is generated. जब आपका ईमेल जनरेट किया जाता है तो स्टूडेंट्स उस वक्त जो लोकल डेट और जो लोकल टाइम होता है स्टूडेंट्स वो यहाँ पर आ रहा होता है। तो स्टूडेंट्स ये था हेडर, ठीक है, और ये थे कुछ हेडर के कंपोनेंट्स जो कि हम लोगों ने पढ़े हैं, from, to, subject, CC, BCC and date. ठीक है, अब बारी है मैसेज की, जो कि हम लोगों ने मैसेज भेजना है वो कहाँ पर लिखते हैं हम स्टूडेंट्स? वो हम लिखते हैं बॉडी में, यानी कि बॉडी क्या होती है? बॉडी है मैसेज इटसेल्फ। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये थे कुछ कंपोनेंट एक ईमेल के। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ईमेल जनरेट करना सीखेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़।